khet vivad, fansi par latka हुआ मिला bujurg, parijan बोले ये hatya police की laparvahi के कारण गई जान। नमस्कार, देखिए जावद की विशेष खबर। sarvaniya masani में स्थित खेत पर sandigdh avastha में एक bujurg का शव पेड़ से लटका हुआ मिला है। सूचना के बाद मौके पर पहुंची police ने शव को aspatal भिजवाया। जानकारी के अनुसार sarvaniya masani निवासी tulsi ram पिता जयसिंह बावरी उम्र 60 साल लगभग अपने मकान पर सोया हुआ था, जो मृत avastha में पेड़ पर फांसी के फंदे पर लटका मिला। पास में ही उसका पलंग भी था। पुत्र प्रहलाद पिता tulsi ram अपने पिता की hatya का आरोप अपने ही गांव के bavri samaj के कुछ व्यक्तियों पर लगाया है। पूर्व मोड़ी गांव में हुई hatya के दौरान भी सरवानिया चौकी police पर laparvahi के आरोप लगे थे। वहीं अब एक बार फिर जावद थाने की ही naya ganv police पर laparvahi के आरोप लगे हुए हैं। जावद police थाना क्षेत्र के naya ganv police चौकी अंतर्गत ग्राम पंचायत सरवानिया मसानिया में खेत की मेड़ का विवाद के चलते एक शख्स की hatya करने की बात परिजनों द्वारा कही गई है। mritak का शव पेड़ से लटका हुआ पाया गया है। वहीं mritak के parivar वालों का कहना है कि खेत की मेड़ विवाद को लेकर police से कई बार गुहार लगाई गई थी, लेकिन प्रशासन ने karyavahi नहीं की। mritak के पुत्र मुकेश बावरी परिजनों ने बताया कि जावद अंतर्गत ग्राम पंचायत सरवानिया महाराज निवासी का होकर जहां tulsi ram बावरी का उनके पड़ोसी के साथ खेत की जमीन के किनारे पेड़ की डाली काटने की बात को लेकर विवाद हुआ था, जिसको लेकर परिजनों ने कई बार शिकायत दर्ज की है, लेकिन संबंधित naya ganv police चौकी गए लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई है। और बीती रात को कुएं के पास मकान पर सो रहे tulsi ram बावरी को अकेला देख विवाद करने वाले ने उन्हें उठाकर ले गए और उनकी hatya कर दी है। mritak के परिजनों ने आरोप लगाते हुए कहा कि वे कई बार naya ganv police चौकी के चक्कर काटे लेकिन कोई karyavahi नहीं हुई है। दबंगों ने police के सह में ही इस घटना को अंजाम दिया है। परिजनों ने police प्रशासन से मांग की जल्द ही जल्द आरोपी को गिरफ्तार किया जाए। police चौकी के asi hari singh Sisodia ने बताया कि एक व्यक्ति ने पेड़ पर फांसी लगा ली है। वहां पर गए तो tulsi ram पिता जय सिंह बावरी उम्र पैंसठ वर्ष निवासी ग्राम सरवानिया मसानी के इनके घर से थोड़ी दूर पर रोड़ी के पास में babul ka ped है, वहां पर फांसी पर लटका हुआ दिखे, जिनका मर्ग कायम कर जांच में लिया गया है और pm के लिए जावद शासकीय aspatal लाए हैं। pm के बाद जो भी मिलेगी karyavahi की जाएगी। फिलहाल police के अनुसार पोस्टमार्टम की जांच के बाद आगे की karyavahi की जाएगी। अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए हमारे साथ MP7 NEWS।